तो फ्रेंड्स, मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए। तो आज का ब्लॉग स्टार्ट करते हैं। Welcome back to my channel.
Hi everyone, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे। और मैं भी वापस आई हूँ गांव से, क्योंकि मैं गई थी खेत में अपने। तो आप देख रहे हैं हालत, तो खेतों में जाने के बाद यही हालत होती है। तो वहाँ से आने के बाद मैंने वीडियो एडिट किया और एडिट करने के बाद बस थोड़ा सा मैंने सोचा आप लोगों से बात कर लेती हूँ। तो क्योंकि मेरे वीडियो में सबसे पहले मैं आप लोगों से बात ही करती हूँ और उसके बाद बाकी का जो होता है। तो मैं थी बहुत ज़्यादा परेशान, मैं आप लोगों से बताऊं, मैं इससे संयोग से ये क्या है कि जैसे मैं कुछ काम कर रही हूँ, कुछ भी कर रही हूँ, तो ये ये नहा के आता था तो वो काफ़ी देर, मतलब मैं कुछ भी काम करती हूँ तो मुझे वो काम छोड़ के उसको तौलिया देने जाना पड़ता था। तो मैंने आ, मैं काफ़ी दिनों से परेशान थी इस बात से, क्योंकि कभी ऐसा होता है कि मैं आटा लगा रही हूँ, मेरे हाथ गंदे हैं, लेकिन उसको अब एक तो देखिए सर्दी होती है तो ज़्यादा दिक्कत हो जाती है कि अब वो गीला खड़ा है एक घंटे से और चिल्ला रहा है, मैं कुछ काम कर रही हूँ, अगर मैं हूँ फ्री तो दे दूँगी, नहीं तो फिर मैं किसी और को चिल्लाऊँगी। तो ऐसे ठंड लगने का डर होता है बच्चों को। तो मैंने मैं बहुत दिमाग लगा रही थी मैं कि मैं ऐसा क्या करूँ कि ये इसको मुझे इतना परेशान ना होना पड़े। और ये तो फिर मैंने एक दिन सोचा, मेरे पास एक टॉवल थी, तो मैं उस टॉवल से क्या है कि कोई भी उसका यूज़ नहीं करता था, क्योंकि उसकी जो रोएँ थे वो निकलते हैं। जब भी हम पोंछेंगे, जैसे हमने अपना चेहरा पोंछा तो उसके जो रोएँ हैं वो चिपक जाएंगे, तो वो ख़राब निकली थी मतलब। और जबकि बहुत महंगी आई थी वो टॉवल, मैंने मॉल से ली थी तो काफ़ी महंगी थी, लेकिन वो निकली थी ख़राब। तो फिर मैंने दिमाग लगाया, तो मैंने सोचा मैं इसको एक बाथरोब बना देती हूँ। तो चलिए आपको मैं दिखाती हूँ कि मैंने किस तरीके से बनाया है। और अगर आप लोगों की भी अच्छा लगा हो और आपको भी इस चीज़ से परेशानी होती हो बच्चों से कि आ, मतलब <laughs> तो फिर मैंने ये रोज़ रोज़ की चिक चिक ही ख़त्म कर दी तो उसका वहीं पे रख देती हूँ और वो अपना नहाने के बाद पहन के बाहर आ जाता है, फिर वो अपना खुद ही कपड़े वगैरह जो है निकाल लेता है। तो अगर आप लोगों को अच्छा लगे तो आप लोग ज़रूर बताइएगा और जिसको बनाना हो तो मैंने कोशिश तो की है बताने की आप लोगों को कि आ, मतलब दिखाया है मैंने कोशिश की है अगर समझ में आए और अगर नहीं आता है तो प्लीज़ मुझे बता दीजिए कि मुझे समझ में नहीं आया या किसी को बनाने की इच्छा हो तो मैं दोबारा से आप लोगों को आ, बता सकती हूँ और कोशिश करूँगी ट्राई करूँगी दोबारा से क्योंकि मैं इस तरीके की सिलाई की वीडियो में नहीं बनाती हूँ जिसमें मतलब आ, आप लोगों को समझाने की ज़रूरत हो या कुछ क्योंकि मुझे पता नहीं है कि कैसे बनाया जाता है तो मैं आप फिर भी कोशिश करूँगी। तो मैंने ट्राई किया है और बहुत अच्छा बन के रेडी हुआ है और आप लोग देखेंगे तो आपको भी लगेगा कि हाँ ये मतलब लग भी रहा है बहुत अच्छा। तो एक बार आप वीडियो में जाके देखिएगा ज़रूर और ये जो रोज़ रोज़ की चिक चिक थी ना, उससे मुझे छुटकारा मिल गया और ये बहुत अच्छी बात हो गई है। तो चलिए देख लेते हैं। और है बिल्कुल न्यू तो मैंने इसी का सोचा कि बना देती हूँ मैं इसको। तो मैंने यहाँ पे इसका नाप ले लिया था संयोग का। तो ये मुझे, मैंने पंद्रह पे निशान लगाया था ये। और सात साल का है ये तो सात साल के बच्चे के लिए आराम से हम बना सकते हैं एक टॉवल में। तो ये मैंने यहाँ पे अलग कर दूँगी मैं इसको तो इसकी हमारी आस्तीन आ जाएँगी। और इसके बाद जो कपड़ा बचा हुआ है इसको हम फोल्ड कर लेंगे इस तरीके से। और फोल्ड करने के बाद हमने अभी अभी टू फोल्ड किया है, फिर फोर फोर फोल्ड में रख लेंगे। और ये मैंने इसकी लेंथ देख ली है कि इतनी मतलब आप नाप सकते हैं अपने बच्चे से। तो इस तरीके से मैंने मतलब लेंथ देख ली है, जितनी भी है फुल लेंथ उसकी टॉवल की है, बस मैंने रख ली है। और तो अब इसको अभी मैंने दो जो पल्ले, पल्ला है उसके आगे पीछे के, ये दोनों साथ में ही रखे हुए हैं। अभी इसके बाद मैं इसको अलग करूँगी। तो ये मैंने ये देखिए आपको दिखाती हूँ मैं। तो मैं ये सोच रही थी कि मैं इसको ये जो फ्लावर आ रहे हैं ये नीचे साइड करूँ या ऊपर साइड करूँ, तो पहले मैं इनको अलग कर लेती हूँ दोनों को और फिर इसके बाद मैं इनको रखूँगी। तो ये जो है अभी सीधी साइड मैं दिखा रही हूँ। अभी इसके बाद हम इसकी जो उल्टी साइड है ये है, तो हम इसको इस तरीके से रख लेंगे और फिर इसके बाद करेंगे उसको फोर फोल्ड। और ये देखिए मैंने उसको फोर फोल्ड में रख लिया है।
तो इस तरीके से तो ये जो फ्लावर हैं ये नीचे आ जाएँगे और ऊपर की साइड जहाँ हमारा इसका गला बनेगा तो वहाँ पे ज़्यादा प्लेन रहेगा और नीचे साइड होगा इसका तो इसमें फ्लावर होंगे। और मैंने इसके कंधे जो है सहयोग के पहले नाप लिए थे और फिर इसके बाद मैंने यहाँ पे निशान लगा लिया है। तो इस तरीके से निशान लगा लेने हैं। मैं पहले या तो आप किसी अपने मतलब बच्चे की शर्ट वगैरह भी रख सकते हैं और उससे थोड़ा सा ज़्यादा रख लें, तो जितने उसके कंधे हों उससे थोड़ा सा ज़्यादा रख लें, थोड़ा सा क्या एक डेढ़ इंच ज़्यादा रख लें तो बस आ जाएगा समझ में। तो ये देखिए मैं निशान लगा रही हूँ और ये निशान लगाने के बाद बस मैं इसको कट कर दूँगी। तो मैंने निशान लगा दिए हैं। तो ये शायद मैंने यहाँ इसके जो आस्तीन का ये है गहराई, ये मैंने साढ़े पाँच रखी थी शायद इसकी। और बस यही है मेरे अंदर कि मैं एग्जैक्ट नहीं बता पाती हूँ। और ये शायद मैंने सात रखा था या आठ रखा था, मुझे याद नहीं है। <laughs> और बस यही होता है, मैं सिलाई वाला वीडियो जो बनाती हूँ ना तो मैं इसके जो इंचेस होते हैं वो भूल जाती हूँ कि मैंने कितने रखे थे। और ये देखिए, तो यहाँ से हम इस तरीके से गला कट कर देंगे। और फिर एक जो आगे वाला हमारा फ्रंट पार्ट होगा इसका, तो इसका हमें दो टुकड़े में कर लेना है क्योंकि ये आगे से खुला रहेगा। तो ये इस तरीके से मैंने देखिए मैंने आगे से काट दिया था और अब मैं बाजू अलग कर रही हूँ, इसकी जो बाजू का कट है वो कर रही हूँ। तो ये देखिए पहले मैंने आगे का ही किया है और इसके बाद मैं पीछे वाला करूँगी। तो आगे का जो होता है वो गहरा होता है और पीछे वाला थोड़ा सा कम होता है, तो आगे वाले को हम थोड़ा सा और छाँट देंगे तो ये हो जाएगा। और ये देखिए पीछे का मैंने सिर्फ कोई मेज़रमेंट नहीं लिया था, ऐसे थोड़ा सा हल्का सा अंदर को करके और ऐसे कट लगा दिया था पीछे के गले में। और ये हमारी बाजू है, तो बाजू में हम लगा देंगे। इसमें भी हमें कुछ ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है, बस इतना ही हमें इसका घेर थोड़ा सा हल्का सा गहराई करके और कट कर देना है, बस इतना ही किया था मैंने। क्योंकि ये ऐसा कुछ फिटिंग वाला इसमें कुछ होता नहीं है, ढीला ही होता है ये हमेशा और ढीला रखा जाता है। तो ये अगर ज़्यादा रहेगा तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये देखिए मैंने आस्तीन जो है मैंने कट करके रख ली है और यहाँ से हम इसकी सिलाई डाल देंगे। तो इस तरीके से मैंने आ, काट लिया है एक तौलिए से जो है मैं बा, बाथरूम जो है वो रेडी कर रही हूँ। और ये देखिए मैंने इसको रख के भी देख लिया था कि ये आ जाएँगी बाजू कि नहीं आएँगी। तो ये देखिए मैंने यहाँ से इस तरीके से रख लिया है। तो ये हमारा सीधा फ्रंट पार्ट है। और अब इसके बाद मैं इसमें क्या करूँगी कि ये हो रहा है कम हमारा कपड़ा, तो इसमें जो कॉलर वगैरह है वो इसमें नहीं आ रही थी, तो फिर मैंने ये दूसरा कपड़ा निकाला और ये थोड़ा कंट्रास्ट था ये कपड़ा और नेट का है, तो ये कुछ ज़्यादा ही इसमें अच्छा लगने लगा था। तो ये मैंने पूरा जो है गला वो नाप लूँगी, तो उससे समझ में आ जाएगा हमें कि कितना चाहिए है। और फिर इसके बाद हम इसका जो है कट कर लेंगे और इसके बाद हम इसका जो हमें गला बनाना है तो हम उसके लिए पट्टियाँ जो होती हैं वो कट कर लेंगे इससे। तो इससे क्या होगा कि ये थोड़ा सा कंट्रास्ट लगेगा और उससे अच्छा भी लगेगा। बहुत अच्छा लग रहा था ये लगाने के बाद, तो मैं यही कट कर रही हूँ। तो पहले हम निशान लगा लेंगे। ये देखिए, तो मैंने लगा लिया है निशान और निशान लगाने के बाद हम इसमें कट कर लेंगे। तो ये मैंने इस तरीके से काट लिया था और इसके बाद हम हम इसका जो है जोड़ देंगे, गले में लगा देंगे और सिलाई रख देंगे। तो ये मैं इस तरीके से मैंने बना लिया था। और आप लोग भी मुझे कमेंट में बताइएगा कि आपको क्या कैसा लगा ये। तो इसको अगर आप लोग देखते हैं पूरा तो मेरे हिसाब से तो आ, मतलब देखना चाहिए, क्योंकि अच्छी चीज़ है। और ऐसा कभी कभार हो जाता है कि हमारे यहाँ इस टाइप से कोई तौलिए वगैरह आ जाते हैं जो अच्छे नहीं निकलते हैं, या कोई ऐसा कपड़ा होता है, मोटा सा कपड़ा है कॉटन का और हम इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, या जैसे आ, इसका भी बहुत अच्छा बनता है, लेकिन मैंने इसलिए नहीं बनाया था क्योंकि मुझे छोटा बनाना था और पूरा ब्लैंकेट जो है वो चला जाता है उसमें, तो बर्बाद हो जाता है ब्लैंकेट का कपड़ा जो है। अब मैं जब मैं बनाऊंगी अगर, तो मुझे बड़ा बनाना है, अपने लिए बनाऊंगी, तो फिर पूरा एक ब्लैंकेट में बन जाता है और बहुत ही अच्छा बनता है। तो ये एक बहुत पतले वाले ब्लैंकेट आते हैं ना, तो उनसे भी बहुत अच्छा बनता है। तो ये देखिए, मैं उसकी गले की पट्टी जो है वो जॉइंट कर रही हूँ और ये मैं जोड़ दूँगी। तो गले का जो है हमारा जो है गला तैयार हो जाएगा। और मैं जो वो वाले ब्लैंकेट आते हैं, पतले वाले आते हैं, बिल्कुल हल्के होते हैं, पतले, एसी में ओढ़े जाते हैं वो एसी वाला ब्लैंकेट, उसका बहुत अच्छा बनता है। तो मेरे पास एक रखा हुआ है, तो मैं ट्राई करूँगी उसका, अपने लिए ज़रूर बनाऊँगी। तो वॉशरूम में क्या होता है, कपड़े चेंज करने से, मतलब जैसे गीला गीले कपड़े हो जाते हैं या कोई प्रॉब्लम होती है, तो ये बहुत अच्छी चीज़ होती है कि अपना पहन के अपने रूम में आने के बाद अपना मतलब सही रहता है। तो ये देखिए, गले में जो है पट्टी जो मैंने मुझे लगानी थी वो मैं लगा चुकी हूँ। और इसके बाद मैंने क्या किया था कि मेरी टूट गई थी सुई, क्योंकि ये है टॉवेल और टॉवेल हो जाती है मोटी, और जब दो तीन जगह से मोड़ के हम फोल्ड करके बनाएंगे, तो जब मैं ये लगा रही थी ना बेल्ट के लिए, तो यहीं पे मेरी जो है मशीन की सुई टूट गई थी। और इसकी सुई जो है आसानी से नहीं मिलती है और मतलब काफ़ी <laughs> दुकानों पर ट्राई करी थी, फिर मुझे इसकी सुई मिली थी। तो ये इसमें बहुत ज़्यादा मोटा हो गया था क्योंकि ये टॉवेल है। और फिर ये देखिए आप, मैंने बना के रेडी कर दिया है और आप <laughs> देख भी सकते हैं कि संयोग ने पहन के रिव्यू भी दे दिया है आपको, तो आप देख सकते हैं कि बहुत अच्छा लग रहा है ये। और नहा के अपना खुद ही पहन के आ जाता है, अब हमें कोई टॉवेल वगैरह देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है कि अभी ये ना चिल्लाता है अपना, उसने वहीं से अंदर से पहन लिया और अपने रूम में आके उसको जो भी कपड़े पहनने होते हैं अपने निकाल लेता है और पहन लेता है। तो ये उसका बन चुका है बाथरोब और ये मुझे बहुत ही अच्छा लगा था। ये देखिए उसने आपको दिखा भी दिया पूरा। तो ये सात साल के बच्चे के लिए ही बन सकता है एक टॉवेल में, और बड़ों के लिए अगर बनाना है तो दो टॉवेल चाहिए होंगी। और ये देखिए आज वो नहा के आ गए हैं पहन के, तो बाहर पोर्च में धूप में खड़े थे, थोड़ा सा धूप ले रहे थे, तो मैंने उसका थोड़ा सा सूट कर लिया था। तो आप बताइएगा ज़रूर कि कैसा लगा आपको। तो मैं आवाज़ लेती हूँ आपसे विदा, मिलूँगी।